आज के क्राइम से जुड़ी ये sachi kahani Uttar Pradesh के बिजनौर जिले की है। उसी उत्तर प्रदेश के बिजनौर में ruchi singh नाम की एक सुंदर लड़की रहती थी, जो आगे चलकर यूपी पुलिस में कॉन्स्टेबल भी बन जाती है। दरअसल में शुरुआत कहानी की होती है 2017 से। 2017 में जब ruchi singh कुछ जवानी की दहलीज पर कदम रखती है तो वह अपनी जिस्म की ज्वाला को शांत करने के लिए एक मर्द की तलाश में, एक सुंदर लड़के की तलाश में फेसबुक पर नए नए दोस्त बनाना शुरू करती है और वह तलाश करती है कि वह ऐसा लड़का हो या फिर ऐसा कोई अधिकारी या ऑफिसर हो जो उसके आसपास का हो, उससे वह मिलजुल सके और वह अपनी जिस्म की जरूरतों को पूरा कर सके। इसी तलाश के दौरान फेसबुक पर उसकी तलाश खत्म होती है। प्रतापगढ़ का एक तहसीलदार था पदमेश श्रीवास्तव। पदमेश श्रीवास्तव नामक उस तहसीलदार से फेसबुक पर उनकी दोस्ती होती है। अब धीरे धीरे ruchi singh और पदमेश श्रीवास्तव मिलना जुलना प्रारंभ कर देते हैं। वे आपस में एक दूसरे से मिलने जुलने लगे हैं और धीरे धीरे उसकी दोस्ती प्यार मोहब्बत में बदल गई है। अब पदमेश श्रीवास्तव ruchi singh के साथ में मिलकर दोनों अपनी जिस्म की जरूरतों को पूरा करने लगे, अवैध संबंध बनाने लगे। ऐसा चलते चलते सालों बीत गई। सालों बाद उसने ruchi singh ने देखा कि जब तहसीलदार है वह शादीशुदा है और उसके बच्चे हैं, बीवी है, तो उसके साथ तो ruchi singh की शादी नहीं हो सकती थी। अब ruchi singh की शादी 2019 में नीरज नाम के यूपी पुलिस के कॉन्स्टेबल से होती है। 2019 में जब ruchi singh की शादी नीरज नाम के पुलिस कॉन्स्टेबल से हो जाती है तो शादी के कुछ दिनों बाद तक सब घर में ठीक-ठाक चल रहा था और ruchi singh भी घर में सब अच्छे से काम कर रही थी। लेकिन धीरे-धीरे जैसे नीरज और ruchi singh की शादी को समय बीतता गया, कुछ दिन बाद ruchi singh को तहसीलदार के साथ हमबिस्तर हुए वो पल सताने लगे। तहसीलदार के साथ में बिताए हुए उस पिछले समय को याद करके वो तन्हा रहने लगी और फिर से उसे मिलने के लिए आतुर हो गई। धीरे धीरे वह तलाश करती है, तहसीलदार से संपर्क करती है, फिर से उससे मिलना जुलना प्रारंभ कर देती है और फिर से वही खेल उनका शुरू होता है। तहसीलदार भी उसके साथ फिर से संबंध बनाने लगता है और उनकी जिस्म को जरूरतों को पूरा करता है। उधर जैसे ही नीरज नाम के कॉन्स्टेबल से ruchi singh की शादी होती है, शादी के कुछ दिन बाद ruchi singh भी यूपी पुलिस में भर्ती हो जाती है। इसी तरीके से पुलिस डिपार्टमेंट में दोनों मियां बीबी थे, मतलब ruchi singh और उसका पति नीरज दोनों ही यूपी पुलिस के कॉन्स्टेबल थे।
कॉन्स्टेबल होने के बावजूद भी वो अपने पति से संतुष्ट नहीं रह पाई और इसके चलते वह अपने पुराने प्रेमी मतलब तहसीलदार जो पदम पदमेश श्रीवास्तव हैं उसके साथ वो मिलने जुलने लगी और संबंध बनाने लगी थी। इसके चलते अब जो ruchi singh है वह अपने पति के द्वारा जो संबंध बनाया जाता था जिस तरीके से, तो वो उससे कहीं ना कहीं असंतुष्ट थी और उसका जो तरीका, जिस तरीके से वो सारी ये प्रक्रियाएं करते थे उसमें कहीं ना कहीं उसे कमी महसूस होती थी। तो वह उत्पीड़न का मामला दर्ज करवाकर अपने पति नीरज से तलाक लेना चाहती थी। अब मुकदमा कोर्ट में चल रहा था, उससे तलाक से संबंधित कोर्ट के माध्यम से उनकी तलाक होने ही वाली थी कि वह अब उस तहसीलदार के साथ में शादी करने के लिए दबाव बनाने लगी। जैसे ही तहसीलदार पदमेश श्रीवास्तव के साथ में ruchi singh शादी के लिए दबाव बनाने लगी तो तहसीलदार थोड़ा तनाव में रहने लगा और उसने सोचा कि आखिर ऐसा क्या किया जाए कि ruchi singh मेरे रास्ते का रोड़ा साफ हो जाए, मैं शादी तो नहीं कर सकता क्योंकि वो उस वक्त जो तहसीलदार था वो दो बच्चों का बाप था। और इसके चलते ज्यादा फोन कॉल्स पर ruchi singh से तहसीलदार की बातचीत होती थी। मतलब ruchi singh जो है वो तहसीलदार को बार बार फोन करती रहती थी और दबाव बनाती रहती थी कि वह उससे शादी कर ले, नहीं तो फिर कुछ वह उसके साथ में गलत कर सकती है। उस तहसीलदार को मतलब वो धमकियां और ब्लैकमेल करने की कोशिश करती है। ऐसी कुछ एक दो बार घटनाएं होती हैं। इसी के दौरान तहसीलदार जब एक दिन घर पे था तो ruchi singh का फोन आता है और ruchi singh की पत्नी वो फोन उठा लेती है। जब ruchi singh की पत्नी फोन उठाती है, ruchi singh का फोन जो है तहसीलदार की पत्नी उठा लेती है, तो उनके दोनों के बीच में आपसी झगड़ा होता है और झगड़े के दौरान तहसीलदार की पत्नी को भी यह पता चल जाता है कि यह ये जो लड़की है इसके साथ में अपने पति के अवैध संबंध हैं। इसके चलते अब पत्नी को भी एक तरीके से तनाव में रहने लगी पत्नी भी, और इसके चलते तहसीलदार भी काफी दिनों से तनाव में था। अब दोनों मिलकर एक प्लान बनाते हैं कि कैसे इस ruchi singh को अपने रास्ते से हटाया जाए और हम फिर से एक सुख समृद्धि भरा जीवन जी सकें अपने परिवार के साथ में। ऐसा पति पत्नी मिलकर, मतलब तहसीलदार पदमेश श्रीवास्तव और उसकी पत्नी मिलकर ये प्लान बनाते हैं। इसके अलावा भी उन्होंने एक अन्य व्यक्ति को और साथ में वो लेते हैं। वह व्यक्ति होता है जिसका जमीन से जुड़ा एक मुकदमा मामला चल रहा था उसी तहसील कार्यालय में, तहसील कार्यालय प्रतापगढ़ जो कि उत्तर प्रदेश का था। उस मामले को निपटाने के एवज में एक नामवर नाम का व्यक्ति था, उस व्यक्ति को भी तहसीलदार साथ में लेते हैं कि अगर ये इस तरीके से इस मामले में इसको रास्ते से हटाने में वो उनका साथ देते हैं तो वो जमीन का उसका मामला मिनटों में निपटा देंगे। इस तरीके से वो नामवर नाम का व्यक्ति भी ruchi singh को उनके रास्ते से हटाने के लिए तहसीलदार का साथ देने के लिए तैयार हो जाता है। अब घटना है 12 फरवरी 2022 की। 12 फरवरी 2022 को तहसीलदार प्लान के मुताबिक ruchi singh को फोन करके बुलाता है और उसके बाद वो रात भर साथ में समय बिताता है। वो सब कुछ करते हैं जो जिस तरीके से संबंध, जिस्मानी संबंध उनके थे, वो सब होने के बाद उसका जो तहसीलदार के जो साथ में नामवर नाम का जो शख्स था वह जूस में उसको कुछ नशीली दवाइयां देता है देता है। जैसे ही ruchi singh नशीली दवाइयां जूस के साथ पीती है तो वह बेहोश हो जाती है। अब ruchi singh जैसे ही बेहोश होती है तो वह तहसीलदार उसको मौत के घाट उतारने के लिए उसका गला घोंट देता है। गला घोंटकर वो दोनों मिलकर उसे गाड़ी में ले जाकर पास ही के एक नाले में फेंक देते हैं। जैसे ही उसकी लाश को नाले में फेंकते हैं, उसी के दौरान सुबह हो चुकी है 13 फरवरी 2022। 13 फरवरी 2022 को जब ruchi singh ड्यूटी पर नहीं पहुंचती है, हालांकि वो पुलिस विभाग में थी, पुलिस कॉन्स्टेबल थी, ड्यूटी पर नहीं पहुंची। साथ ही पुलिसकर्मियों ने उससे बातचीत करने की कोशिश की, लेकिन बातचीत नहीं हो पाई। उधर पुलिस का मामला था, अपने ही डिपार्टमेंट का, पुलिस सक्रिय हुई और उसकी तलाश में जुट गई। तो पुलिस को वो उसका शव वहां से नाले में से बरामद होता है। उसके बाद पुलिसकर्मी पूरे मामले की तहकीकात करते हैं तो वह सामने आता है कि वह पद्मेश नाम का एक शख्स है जिसके साथ में संपर्क में है। कई दिनों से पद्मेश नाम के शख्स से संपर्क में है और तो उसकी जैसे ही खंगाल कंगाली जाती है सारी डिटेल्स तो सामने आता है कि वह पद्मेश श्रीवास्तव कोई और नहीं, वह प्रतापगढ़ का एक तहसीलदार है। जैसे ही तहसीलदार को पुलिस गिरफ्तार करती है और उसे पूछताछ करती है तो पद्मेश श्रीवास्तव एक बार तो ना नुकर करता है, लेकिन जब पुलिस सख्ती से पेश आती है और तहसीलदार से पूछताछ करती है कि आखिर उससे उसका क्या संबंध था, तो पद्मेश श्रीवास्तव पूरी जो कहानी है वह बताता है कि वह इस तरीके से फेसबुक के माध्यम से ruchi singh से उसकी दोस्ती हुई थी और वह उसे ब्लैकमेल करके उससे शादी करना चाहती थी, इसलिए वह उसे अपने रास्ते से हटाने के लिए नामवर नामक व्यक्ति के साथ में मिलकर उसने इस घटना को अंजाम दिया है। तो इस प्रकार बुरे कामों का बुरा अंत होता है। दोस्तों, अगर आप भी किसी भी प्रकार के इस तरीके से किसी व्यक्ति अपने आ, किसी लड़की या महिला या फिर आप महिला हैं तो किसी पुरुष या लड़के से इस तरीके के अवैध संबंध रखते हैं तो निश्चित रूप से ही एक दिन इस बुराई का अंत होगा और अंत भी ऐसा कि लोग कहानी और किस्सों के रूप में बताएंगे। तो ऐसा आपकी जिंदगी की आप कोई कहानी न बनाते हुए अभी से संभलें और ऐसे गलत रास्ते पर चलने से बचें। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी।
ऐसी ही अच्छी सच्ची क्राइम से जुड़ी kahaniya देखने के लिए, सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल jaipur wala को आप सब्सक्राइब करें। अब लगातार आपको क्राइम से जुड़ी रोजाना एक घटना या कहानी इस चैनल पर मिलती रहेगी। फिर मिलेंगे एक ऐसी ही कहानी के साथ, तब तक मैं वी के सनी, नमस्कार।